हमारी प्रकृति में कई तरह की घटनाएं होती हैं, जैसे कि मौसम का बदलाव, वर्षा, जिनमें हम काफ़ी सारी घटनाओं के कारण जानते हैं। वही दुनिया में काफ़ी सारी ऐसी भी घटनाएं मौजूद हैं जो हमारे लिए अभी भी अनजान और रहस्यमयी हैं, जहां आज हम कुछ ऐसी ही घटनाओं के बारे में बात करेंगे। लेकिन इससे पहले आप offbeat पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम आपके लिए लाते हैं हर रोज एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। रेलिंग स्टोन्स। नवाडा और कैलिफोर्निया के कुछ इलाकों में बड़ी ही रहस्यमयी घटना घटती है। उत्तरी अमेरिका का यह सबसे सूखा इलाका है, जहां पर पत्थर बिना किसी की मदद से अपने आप चलते हैं। हालांकि इन्हें खुद चलते तो किसी ने नहीं देखा, लेकिन इनके पीछे बने निशानों से यह साफ साफ अंदाजा लगाया जा सकता है कि इन्हें किसी ने धकेल कर यहां तक नहीं पहुंचाया, क्योंकि यदि कोई इतने बड़े पत्थरों को यहां तक धकेल कर लाता तो उसके निशान भी मिलना लाजमी थे। लेकिन यहाँ पर सिर्फ पत्थरों के घिसने के निशान मौजूद हैं और इन्हें कोई धकेल कर यहाँ तक नहीं लाया तो यहाँ पर ये किस प्रकार आए, यह सवाल भी लोगों के लिए एक परेशानी बना हुआ है। पानी में चमकते सितारे, यह कोई कहानी नहीं जबकि सच्चाई है। यह एक प्राकृतिक घटना है जो दुनिया के कई हिस्सों में देखने को मिलती है। कई कई जगह समंदर का किनारा नीला होकर चमकने लगता है, मानो सितारे चमक रहे हों। इस रोशनी ने सदियों से लोगों को अचंभे में डाल रखा है। इस तरह की घटना मालदीव के कुछ तटों पर देखने को मिलती है। मॉर्निंग ग्लोरी क्लाउड, इस तरह के खास किस्म के बादल कुछ ही जगह पर देखने को मिलते हैं, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया के गोल्फ ऑफ कारपेंट्रिया में इन्हें मुख्य रूप से देखा जा सकता है, जहां ये बादल हजारों किलोमीटर लंबे भी हो सकते हैं। कई पायलट इन्हें आसमान के हाईवे के नाम से पुकारते हैं। यह बादल मुख्य रूप से मॉर्निंग में बनते हैं, जिनका नाम मॉर्निंग क्लाउड रखा गया है, लेकिन इनके बनने का कारण अभी तक स्पष्ट नहीं हुआ है। एक अंदाजे के मुताबिक खाड़ी वेनेजुएला के बीच चलने वाली हवाओं के चलते हो सकता है ये बादल बने हो। आर्कटिक और अंटार्कटिक में रात को आसमान में कुछ इस प्रकार का नजारा देखने को मिलता है। यह रोशनी तब पैदा होती है जब सूर्य की रोशनी धरती के चार्ट पार्टिकल से टकराती है और सामने आती है, तो कुछ इस प्रकार की मनमोहक रोशनी आसमान में हमें दिखाई पड़ती है। आसमान में तीन सूरज देखने का नजारा, इस नजारे को सनडॉक्स कहा जाता है। इसमें सूरज के दोनों ओर अजीब से गोले बन जाते हैं, जिसे हम सामान्य आंखों से भी देख सकते हैं। यह घटना बहुत ही ठंडे मौसम में होती है, जब सूरज की रोशनी बर्फ के बहुत ही छोटे छोटे कणों से होकर गुजरती है तो यह घटना सामने आती है। यह घटना तभी होती है जब सूरज डूबने को होता है। कलरफुल माउंटेन, यह किसी की कल्पना नहीं, यहाँ की पहाड़ियाँ सच में ही अलग अलग रंगों से ढकी हुई है, जिन्हें रेनबो माउंटेन कहा जाता है। यह इलाका चाइना में बहुत ज्यादा लोकप्रिय है, जिसके कारण पूरी दुनिया से लोग इन्हें देखने के लिए अक्सर आते रहते हैं। लेकिन आज भी इस रहस्य का पता किसी को नहीं चला कि यह इतनी रंग बिरंगी क्यों है और इनमें इतने रंग कहां से आए। अब बात करते हैं गुलाबी रंग के तालाब के बारे में। यह तालाब ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम में स्थित है। इसका रंग गुलाबी क्यों है, इसके बारे में तो कोई कुछ नहीं जानता। वहीं लोगों का अंदाजा है कि इसमें छोटे छोटे सूक्ष्म जीव मौजूद है जिनमें गुलाबी पिगमेंट पाया जाता है और उसी के चलते यह तालाब गुलाबी रंग का बन गया है। यहाँ आप नहाना चाहते हैं तो आराम से नहा भी सकते हैं क्योंकि इसका पानी खारा है, जहरीला नहीं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि हम आपके लिए लाते हैं हर रोज एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।